ओम सिरी गनेशाय नमदूस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साथ जन्वरी रविवार के रासी फल्क के बारे में कि इह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी इने ने वीडियो पहुंच सके चड़ी दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज विध्यार्तियों को इंटर्व्यू वेक केरियर सम्मंदित परिक्षाओं में सफलता मिलने की पूरी संभावना है इसलिए अपनी पढ़ाई के परती एकाग रुचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिक्तर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे 37 दोस्तों किसी धार्मिक प्रवर्ति के विक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचारधारा में शकार अत्मक परिवर्तन लएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कार को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्त होगा आर्थिक इस्तिती भी आज आपकी काफी अच्छी रहेगी रिष्टेदारों के साथ मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुछ समय से जिन कार के प्रती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब परिणाम उमीद से जादा आपको प्राप्त होंगे धार में कार के प्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवार में आज खुसी का माहूल रहेगा आपकी मेहनत वे परिश्रम से कोई महत्पपून कर रहे आज संपन होगा आपकी योगता और छमता पर परिवार के सदस से गर्व महसूस करेंगे किसी विश्वेशनिये व्यक्ति की शलाम और शयोग आपकी खोई हुई प्रितिश्ठा को दुबारा हासिल करवाएगा जिससे आपके आत्म विश्वास में वरद्दी होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन भी आज संपन होगा दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अ अज फिजूल घुमने फिरने में अपना समय व्यर्थ ना करें अपनी शाररिक उर्जा को बना कर रखें आलासवे मनोरंजन में समय व्यतीत करने की वज़े से बनते कामों में रुकावट आ सकती है अपने महत्वापूर्ण दस्तावेज समाल कर रखें कोई इनका गलत इस सकता है और इसकी वज़े से आपके स्वाबिमान को भी ठेस पहुँच सकती है संतान की गत्य विदियों पर पैनी नजर रखें बच्चों की समस्याओं को सांती पूरवक सुल जाएं उन्हें डाटने वे गुस्सा करने से उनके अंदर हींता की भावना उपज सकती है कालपन इक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश्वास करें परन्तु ध्यान रहे कि किसी भी कार्रे को करने से पहले उसके अच्छे बुरे पहलों पर आप विचार अती आवश्या करें क्योंकि कुछ गलत होने की भी संभावना लग रही है साथी साथ आज अध का करोध पूर्ण वैवार आपकी योजनाओं को डग मगा सकता है साथान रहें दोस्तों दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्वपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथी साथ किसी निकट संबंदी से भी मतबेद होने की आज पूरी संभवना हैं साथान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जबकि लवलाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों विवाहित जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों में आज काफी मजबूती आएगी प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल है परिवारिक गति विदियो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुस नुमा बनाएगा तथा आपसे संबंदों में और अधिक नजदी कियाएंगी पती-पतिनी के संबंदों में मधूरता रहेगी किसी भी मह पूर्ण कार्रे में अपने जीवन साती की आपसला हवस्च चले आज का दिन आपके प्रेम संबंदों को मजबूत बनाने के लिए एक बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों ग्रह इस्तितियां आपके पक्ष में हैं कुछ अच्छे कार्रे आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्त होंगे नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्रे को बहुत अधिक ध्यान पूर्वक करें कोई गल्ती होने की भी आज संभाव ना है दोस् अपना टारगेट पूरा करने से तरक्की मिल सकती है आज कुछ नए अनुबंद मिलने की संभाव ना है कोई भी डील फाइनल करते समय समझदारी और सूजबूज से काम ले लाब के मार्ग प्रस्तत होने के आज योग बन रहे हैं अथे समय का आप भरपूर सद्यूप्यो याव सकता है अन्यता अधिकारी वर्ग की नाराजगी का भी आपको शिकार होना पड़ सकता है वैवसाय के विचार संबंदित रूप रेखा पर किसी भी कारे को आज इस्थगित करें आर्थिक सादनों में आज वरद्धी होगी परन्तु किसी भी प्रकार के अनुचित का है नोकरी पेशा व्यक्तियों से बौस्वे अधिकारी वर्ग आज प्रसन रहेंगे प्रमोशन मिलने के भी आज योग बन रहे हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज गिरने से या वाहन आदी से चोट लगनी की संभावना बन सकती है इसलिए आज आज आप अत्यादिक सावधानी बरते हैं वैसे आज आज आपका स्वास्त बहुत यच्छा रहेगा साथ-षाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे सुपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद बाजार से तीन जहडू खरीद कर लाएं या दोस्तो इसके बाद आप इन तीनों जहडू को आसपास के किशीभी मंदिर में चुप चाप रख आएं और मनीमन भगवान शुरदेव का इसमरण आप करते रहें जा दोस्तो साती सात जहडू रखते समय आपको एक बात का यह भी ध्यान रखना है कि जब भी आप जहडू रखें तब आपको कोई देखे न जा दोस्तो ऐसा करने से आपको सुब फलो की प्राप्ति होंगी जो भी आपके घर में ध धन वैबब और यसमे वरद्धी होगी जा दोस्तो आप इस उपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्च दिल से कमेंट्स बोक्स में जैशुरदेव अवश्य लिखें और नवाद